पूरा भरा हुआ है देखिए। Hello everyone, welcome to my channel. आप ये देख रहे हैं कितने सुंदर सुंदर से फ्रूट्स लगे हुए हैं। ये नारंगी के फल हैं, जिसको Chinese orange भी कहते हैं। बहुत ही हमेशा ही लगे रहते हैं, देखिए बहुत सुंदर से फल आते हैं और हमेशा भरा रहता है। बहुत ही सुंदर देखने में लगते हैं, खट्टे थोड़ा सा मीठे। तो इसकी पूरी आज केयर बताऊंगी, कैसे इसको ग्रो कर सकते हैं, कैसे केयर करें जिससे इतने सारे फल आएँ, क्या क्या compost डालें, सब चीज़ बताऊंगी इसमें, इस वीडियो में। तो देखते रहिए मेरा वीडियो और वीडियो को पूरा देखिएगा। और अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। चलिए वीडियो के स्टार्ट करते हैं। ये नारंगी है, इसको मिनी Orange भी कहते हैं और Chinese orange भी कहते हैं इसको। छोटा है ना, छोटा छोटा सा होता है। देखिए बहुत ही सुंदर देखने में लगता है और बहुत सारे फल आते हैं इसमें। देखिए हमेशा ही आते हैं, साल में 2 बार आते हैं, हर 6 महीने में। तो इसका फल बहुत टाइम तक रहता है, 4-5 महीने तक रहता है, ऐसे ही भरा रहता है। देखिए जैसे ये पक गए उसके बाद छोटा छोटा आना शुरू हो जाते हैं उसके साथ ही, और फ्लावरिंग भी साथ में ही शुरू कर देता है। तो हमेशा ही फल रहते हैं। मैंने इसको अपने पॉट में लगा के रखा हुआ है, जो भी आता है देखता बहुत सुंदर दिखता है, क्योंकि हमेशा ग्रीन भी होते हैं या Orange कलर हमेशा पक जाते हैं तो Orange, छोटा Orange जैसे लगता है। तो बिल्कुल छीलने पे Orange की तरह ही इसकी कलियां होती हैं, बस खट्टा ज़्यादा होता है, बट देखने में बहुत सुंदर लगता है। आप इसका जूस बना के पी सकते हैं, बट उसमें थोड़ा चीनी मिलाइए, 1-2 ये डालिए और आइस डालिए, हनी डालिए, मिला के पीजिए। बहुत ही अच्छा एक लेमोनेड का फ्लेवर आता है। तो उसी की केयर बताऊंगी। सबसे पहले बात करें ये कहाँ उगा सकते हैं। आप कहीं भी उगा सकते हैं, गमले में भी, ज़मीन में भी। ज़मीन में उगाएंगे तो बड़ा हो जाता है और गमले में रखेंगे तो जैसे आप उसकी प्रूनिंग करते रहेंगे तो छोटा रहेगा और खूब सारे फल आते हैं। तो पॉट आप कम से कम पॉट लें तो कम से कम 12 इंच का तो हो, 12 इंच से बड़ा ही लें, 12 इंच 15 इंच, उससे छोटे में कि फल क्या आएंगे, जब ताकत रहेगी तभी फल ही आएंगे। तो पॉट लें कम से कम 15 इंच का हो। ये देखिए मेरा 15 इंच का होगा, 12 इंच से तो कम ना हो। तो आप 15 इंच तक के पॉट में इसमें तभी तो उसको ताकत मिलेगी, थोड़ा चाहिए होगी उसको ताकत, तो अदरवाइज़ फल नहीं आएंगे। तो कम से कम 15 इंच का तो लें, 12 से ऊपर ही लें, मतलब 12 इंच से छोटा ना लें। तो इतना पॉट लें और डेप्थ हो उसकी। देखिए इतना काफ़ी हो जाता है। और बहुत जैसे बड़ा फिर प्लांट होता जाए तो उसको शिफ्ट करते जाइए। मेरा ये 3-4 साल से इसी में लगा हुआ, बट इसमें अभी ज़रूरत नहीं पड़ रही मुझे चेंज करने की। ये देखिए इसकी साइड से निकला स्टेम, तो कितना सारा फल आया हुआ, छोटा सा है इसी में देखिए इतना सारा फल आया हुआ है। एक छोटी सी स्टेम में इतनी सारी फल हैं। देखिए बहुत सुंदर 5 फल लगे हुए हैं इसी में, खाली एक छोटी सी स्टेम में। तो इसमें अभी कम से कम होंगे बहुत सारे। देखिए ये देखिए, बहुत हमेशा ऐसे ही रहता है फल इसमें। तो पॉट आप ज़मीन में लगाएं तो ज़मीन में बड़ा हो जाएगा, और पॉट में लगाएं तो कम से कम 12 इंच से बड़ा पॉट लें तो आराम से ग्रो हो जाएगा। और इसकी सॉइल मिक्स की बात करें तो सॉइल मिक्स इसको रिच सॉइल चाहिए होती है। तो आप मिट्टी मतलब ज़्यादा हो तो आप 50 to 60% garden soil ले सकते हैं इसके लिए, और 10-20% सैंड ले लें, 30% की compost, वर्मी compost या काउ डंग, उतना काफ़ी होता है इसके लिए। थोड़ा आप इसमें वाटर लॉगिंग ना हो लेकिन मॉइस्चर को बना के रखें, इस तरह की सॉइल मिक्स बनाइए। और थोड़ा सा नीम खली मिला लीजिए और थोड़ा सा बॉन मिल, तो इसमें बहुत ही अच्छी फ्रूटिंग होती रहती है। फिर बहुत जल्दी जल्दी इसमें आपको compost डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। 3-4 महीने में 1-2 बार, 3-4 महीने में एक बार दे देंगे तो भी बहुत ही अच्छी फ्रूटिंग करता है। देखिए मैं साल में 2 बार देती हूँ बस, मतलब 4-5 महीने में एक बार दे देती हूँ। और मेरे फल देखिए ऐसे आते रहते हैं। और धूप की बात करें तो धूप तो चाहिए होती है, धूप में रखें, जहाँ भी आपके यहाँ धूप हो, कम से कम 4-5 घंटे की तो धूप हो तभी उसमें फल आएंगे, नहीं धूप नहीं होगी तो फल नहीं आएंगे आपके उसमें। तो धूप चाहिए होती है। और मेरे जैसे रखा है, दिन में धूप आती है, 4-5 घंटे की धूप रहती है कम से कम, तो हमेशा फ्लावरिंग होती रहती है। इसको बार बार इधर उधर ना डिस्टर्ब करें, जहाँ रख दें वो रखा रहता है, आराम से होता रहता है। और वाटर की बात करें तो वाटर इसको मॉइस्चर बना रहे, पानी इतना दीजिए। देखिए जैसे मिट्टी ऊपर की जब ड्राई लगने लगे तो पानी दे दीजिए। पानी मतलब मॉइस्चर है बट पानी रुका नहीं है, मिट्टी ऐसी है देखिए भुरभुरी है और नमी है बट, तो इस तरह की मिट्टी बनाएं तो आपका अच्छा चलता है प्लांट और फ्रूटिंग भी करता रहेगा।
और इसमें गुड़ाई करते रहा करिए, जैसे थोड़ा सा हल्की सी जैसे भी हार्ड होने लगे तो हर महीने कम से कम महीने में एक बार भी आप इसकी गुड़ाई निराई कर देंगे तो ठीक रहता है। और जब ये फल आ जाएं तो जैसे खाली स्टेम्स बची हैं तो इसकी प्रूनिंग करते रहें, तो उससे फिर नई स्टेम्स आती हैं और आपका प्लांट बुशी बनता है। ये तो मैं हर उसमें बोलती हूँ, सभी प्लांट्स के लिए लागू होता है, चाहे फ्रूटिंग वाले हों चाहे फ्लावर्स वाले हों। तो जैसे अब ये फल आ गया, यहाँ से आप प्रूनिंग कर देंगे तो ये नई स्टेम्स आएगी और आपका प्लांट बुशी हो जाए। तो सॉफ्ट प्रूनिंग करते रहा करिए, जब भी लगे कि हाँ उसको ज़रूरत है काटने की। जैसे ये है, अब इसमें फल नहीं आएंगे जब तक आप इसकी कटिंग नहीं करेंगे, तो हल्का से यहाँ से कट कर दीजिए तो उसमें नई स्टेम्स आएंगी, नई स्टेम्स के साथ फिर फ्लावरिंग शुरू कर देता है। ये देखिए बहुत ही सुंदर लगता है, देख के मन खुश हो जाता है जब भी फ्रूटिंग होती है तो। ये देखिए बिल्कुल लद जाता है एकदम फल से, झुकने लगते हैं स्टेम से, इसमें सपोर्ट नहीं है तो देखो पूरा झुक रहा है नीचे को इस तरह से। तो सन की बात होती, सन चाहिए इसको धूप 4-5 घंटे की। पानी आप वैसे देंगे, नमी बना के रखेंगे, बट बहुत भी नहीं कि ओवर वाटर हो। और 1-2 दिन में आप सर्दी में तो थोड़ा 1-2 दिन छोड़ के दे सकते हैं, गर्मी में डेली ज़रूरत पड़ती है, अदरवाइज वैसे होने लगते हैं फल। और ये देखिए टूट गया, ये टूट गया पूरा स्टेम्स टूट गया क्योंकि काफ़ी हैवी हो गया तो इधर उधर शिफ्ट करने में I think टूट गया। 3 लगे हुए इतनी छोटी स्टेम्स में, काफ़ी वेट हो जाता, पूरा Orange की तरह ही होता है ना। ये देखिए इस टाइप इसको मैं लगा दूँगी। और प्रोपोगेशन की बात करें तो प्रोपोगेशन इसका कटिंग से तो मैंने नहीं, अभी मैंने सीड से बोया था तो सीड से हो गया था, उग गया था आराम से। मैंने वो एक्चुअली किसी को दे दिया, बट सीड से होता कि जल्दी फ्रूटिंग नहीं करेगा। आप एयर लेयरिंग कर सकते हैं, एयर लेयरिंग से आसानी से हो जाता है। मैं करूँगी तो फिर दिखाऊँगी। आपने मेरा वीडियो देखा होगा उसका रबड़ प्लांट का, मैंने उसमें एयर लेयरिंग की थी। सेम मेथड इसमें भी काम करेगा, तो उस तरह से मैं उसका लिंक डाल दूँगी। तो उस तरह से एयर लेयरिंग करिए, आपको ज़रूर सफलता मिलेगी। और मैं करूँगी तो वो भी आपको मैं शेयर करूँगी आपके साथ। तो एयर लेयरिंग से ये होता है आपका जल्दी प्लांट तैयार होता है, फ्रूटिंग भी जल्दी करने लगता है और उसमें 100% सफलता मिलती है। तो एयर लेयरिंग से आप इसको नया प्लांट बना सकते हैं। अदरवाइज़ आप नर्सरी में जाइए तो ग्राफ्टेड प्लांट मिलते हैं, आप वहाँ से लाइए और तुरंत ही एक कुछ महीने, जैसे अगर हेल्दी प्लांट है तो आपका तुरंत ही फल देने लगता है कुछ महीनों में। और कटिंग से लग जाता होगा, मैंने लगाए नहीं, मुझे आइडिया नहीं है, बट ये टूट गया, इसको मैं लगाऊंगी। अगर ये लग गया तो फिर आपको शायद शेयर भी करूँगी। तो पूरा भरा हुआ है देखिए, छोटा सा है बट एकदम। और इसमें पेस्ट अटैक की बात करें तो छोटे छोटे कई बार ना वाइट वाइट से कीड़े लग जाते हैं, तो उसके लिए आप नीम ऑयल स्प्रे कर सकते हैं। 1 लीटर पानी में 6-7 बूंदे नीम ऑयल की डाल के स्प्रे करें हर 15 दिन में, तो वो भी धीरे धीरे ख़त्म हो जाते हैं। अदरवाइज़ जब आप पानी डालें तो इसके ऊपर से फिर इसकी धुलाई कर दें पूरा, इस पाइप में उंगली लगा के या फव्वारे का लगा के, तो कीड़े गिर जाते हैं, ज़्यादातर कीड़े उसी से निकल जाएंगे। तो आप उस तरह से धुलाई करें, और ज़्यादा तो इसमें कीड़े नहीं लगते हैं। मैंने और इसका टेस्ट काफ़ी खट्टा होता है, तो काफ़ी विटामिन सी होती है इसमें। तो लोग इसका, कई लोग तो इसमें अचार भी डालते हैं और इसका शरबत बना के पी सकते हैं। तो और काटने पर बिल्कुल आपको मैं तोड़ के दिखाती हूँ, तोड़ेंगे तो ये इस तरह से रहता है बिल्कुल, ये देखिए बिल्कुल संतरे की तरह निकलता है। बहुत ही छिलका एकदम पतला होता है, बिल्कुल संतरे की तरह। देखिए ये देखिए, ये देखिए एकदम संतरे की तरह दिखता है। मिनी Orange कहते हैं इसलिए इसको, Chinese orange. ये देखिए देखने में बहुत क्यूट लगता है, इस तरह से होता है। तो इसको आप जूस भी बना सकते हैं, 2-3 आप इसको लीजिए, कभी बनाऊंगी तो आपके साथ शेयर करूंगी। और उसमें चीनी मिलाइए, आइस डालिए बढ़िया सी, और हनी डालिए और पीजिए बढ़िया सा शिकंजी बना के, बहुत ही अच्छा लगता है। थोड़ा सा खट्टा थोड़ा सा मीठा, तो काफ़ी टेस्टी लगता है। इस तरह से आप बना सकते हैं इसका। और अचार भी कई लोग डालते हैं, इसकी चटनी भी बनाते हैं खट्टी मीठी सी। तो इसमें कम से कम अभी 100 लगे होंगे, 100 के आसपास हैं, इतने छोटे से पॉट में मेरे, और इतना सारा लगा हुआ देखिए, 150, 50 और 100 के आसपास होंगे, काफ़ी सारे लगे हुए हैं। पूरा बहुत सुंदर देखने में लगता है। इसके वाइट फ्लावर होते हैं, इसके फ्लावर में बहुत ही अच्छी खुशबू होती है जब फ्लावर आते हैं। अभी देखिए आना शुरू हो जाएंगे, जैसे ही ये ख़त्म होते हैं साथ में फ्लावरिंग करता है और साथ में छोटे छोटे आना शुरू हो जाते हैं। जब तक ये पकते हैं फिर उसके बाद ये कंटिन्यू इसमें फ्लावर्स, कंटिन्यू इसमें फ्रूटिंग रहती है। और इसका फल काफ़ी टाइम तक रहता है, कम से कम 4-5 महीने तक रहता है। जैसे ये पक गया उसके बाद फिर ये पकेगा और ऐसे सिस्टम चलता रहता है। ये उसके बाद देखिए छोटा आ गया, ये छोटे आ गए, तो ग्रीन, Orange, हल्का सा येलो, तो ये सारे कलर्स एक साथ जब देखने को लगते हैं ना, देखने को मिलते हैं तो बहुत सुंदर लगते हैं। देखिए Orange, थोड़ा सा येलो, फिर ग्रीन, फिर उसके बाद और ग्रीन, बहुत सुंदर दिखता है। आप इसका bonsai बना सकते हैं। मैं एक प्लांट bonsai ज़रूर बनाऊंगी। ये मेरा bonsai लुक ही देता है इसमें, है ना, तो पूरा चारों तरफ से इस तरह से दिखता है। देखिए इस तरह से तो लगाइए, बहुत ही आसान है, इजी टू ग्रो है। और कोई आपको जानकारी चाहिए तो आप पूछ सकते हैं कमेंट करके, मैं उसका जवाब दूंगी। और ये मेरा काफ़ी पुराना प्लांट है, आराम से ग्रो कर रहा है। देखिए छोटी सी स्टेम में कितने सारे आए हैं फ्रूट, देखिए 5 हैं, इतनी छोटी सी, देखिए ना ये। ओके, कितने हेल्दी हैं, बड़े बड़े हैं, ये देखिए काफ़ी बड़े बड़े हैं। अब इतनी छोटी स्टेम इतने सारे आ सकते हैं तो सोचिए। और ये मेरा स्टेम टूट गया है, मैं इसको इसी में लगा देती हूँ, शायद लग जाएगा। तो ये थी कुछ जानकारी Chinese orange के बारे में, जिसको नारंगी भी कहते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, और अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.